Social Media आपका career खत्म कर सकती है। Let me just rephrase it. Social Media आपका career शुरू होने से भी पहले खत्म कर सकती है। अब आपने अमूमन मेरे मुंह से यही सुना होगा, social media is so very powerful, आपको content डालना चाहिए, आपको रेगुलर content डालना चाहिए, आप लोगों के सामने रहते हैं, Social Media के ऊपर सारा अटेंशन है, Social Media की वजह से आपके पास लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट्स आते हैं, Social Media पे content creation regular होना चाहिए। आपने मेरे मुंह से हमेशा Social Media के लिए पावरफुल content के बारे में ही सुना होगा। Then why is it that today I am saying to you that social media can actually finish off your career? Let's dig deep into it and let us understand why. मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है, बहुत सारे लोगों को जो कि शायद नासमझी के कारण या खुद को बहुत कूल दिखाने के कारण या फिर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है अपनी ज़िंदगी में उसके कारण हर जगह पे जगह जगह नेगेटिव कमेंट्स करते फिरते हैं। आपको मैं एक रियल टाइम सिनेरियो बताता हूँ। जिस दिन हमारी कंपनी में हम लोगों ने लोगों को हायर करने के लिए वीडियो बना के डाला था, एक हज़ार से ज़्यादा एप्लीकेशंस हमारे पास आई थी। उसमें से बहुत सारे लोगों को हमने उनके रेज्यूमे और उनके वीडियोस के बेसिस पे शॉर्टलिस्ट करा था। नाउ बिफोर कॉलिंग देम हमने हर एक एक बंदे का Social Media प्रोफाइल स्क्रीन करा था, जहां पे भी हमें दिखता था कि वो लोग अननेसेसरी नेगेटिव कमेंट्स डाल रहे हैं या इस तरीके का content शेयर कर रहे हैं जो कि डेरोगेटरी इन नेचर है, या फिर बहुत ज़्यादा टाइम अपना सिर्फ Social Media के ऊपर खाली वीडियो शेयर करने में या मीम शेयर करने के ऊपर बिता रहे हैं, या जो लोग की रिलीजियस प्रोपोगेंडा जैसे पोस्ट शेयर कर रहे हैं, उन सारे लोगों को बिना कॉल करे या बिना मैसेज करे हम लोगों ने लिस्ट में से हटा दिया था। Those people are not even aware that they have been literally thrown out of the list on the basis of the what they have done on social media. आप लोगों को क्या लगता है Social Media क्या सिर्फ वेबसाइट्स हैं? No, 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 no. They are a reflection of your nature, they are a reflection of your character. आप कैसे हैं, आप किस तरीके की सोच रखते हैं, आपको कितनी जल्दी गुस्सा आता है, आप किस तरीके का mindset रखते हैं लाइफ के प्रति, फीमेल्स के प्रति अगर आप एक मेल हैं तो, मेल्स के प्रति अगर आप एक फीमेल हैं तो, जॉब करने वाले लोगों के प्रति, जो भी आपकी मानसिकता है वो सारी की सारी मानसिकता आपके पोस्ट के द्वारा दिखाई जाती है। आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको पता भी नहीं है कि जब आप बाहर कंट्री के वीजा के लिए अप्लाई करते हैं आपका Social Media प्रोफाइल स्क्रीन होता है और जिस तरीके के आप पोस्ट शेयर करते हैं उसकी वजह से आपको बिना बताए आपके प्रोफाइल्स ऑलरेडी रिजेक्ट हो चुके होते हैं। And what do you think, जो आप नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं क्या वो कभी दिखेंगे नहीं? I hope you are aware there are tools and services जिसके थ्रू आपने जो भी कमेंट्स करे हैं पिछले कुछ दिनों में वो सारे के सारे कमेंट्स ट्रैक करे जा सकते हैं, वो सारे के सारे कमेंट्स जो पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पे हैं वो सारे देखे जा सकते हैं। अभी कुछ दिन पहले मैं एक इंस्टाग्राम लाइव कर रहा था, वहां पे एक बंदा था जो कि मेरे इंस्टाग्राम लाइव में चाहता था कि मैं उसे वीडियो फॉर्मेट में लूं। अब भाई इतने सारे लोग आते हैं, हर किसी को तो नहीं ले सकते, धीरे धीरे करके मैं हर एक एक बंदे को अपॉर्चुनिटी दे रहा था। उसमें से एक बंदे ने नीचे आया गाली बकनी शुरू कर दी कि भाई नहीं लेना था तो ये और वो।
लाइक तीस मिनट का भी पेशेंस नहीं है भाई तेरे में, and you expect to get those results. अभी उसका मेरे को कल परसों एक और कमेंट आ रखा था, सर मैंने आपको डीएम करा है। Now he might be thinking that I don't remember it because hundreds of people were attending that session live, but I do remember it. आप में से बहुत सारे लोग हैं ना, किसी का वीडियो देख के नेगेटिव कमेंट्स कर देते हैं, आपको आइडिया भी नहीं है आपके द्वारा किया गया एक नेगेटिव कमेंट आपको बाद में आके कितना ज़्यादा हॉन्ट करने वाला है। जिस समय आप नौकरी के लिए बैठे हुए हो गए ना, आपको पता भी नहीं है, जैसे ही आप वो नौकरी के लिए अपना रेज्यूमे दे रहे हो आप सेलेक्ट हो सकते हो, आपके पास क्वालिटी है, आपके पास नॉलेज है, लेकिन जो आपकी इंटेग्रिटी है वो लैकिंग है। जो आपका बिहेवियर है Social Media साइट्स पे वो आपका ट्रू कैरेक्टर रिवील करता है और आपको सेलेक्ट भी नहीं करा जाएगा। जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, एक हमारे कोर्स में एनरोल्ड मेंबर हैं, वो स्टार स्पोर्ट्स में काम करते हैं। Before they select the people they screen their Social Media profiles. All the big companies they screen their Social Media profiles of all the people who are planning to work with them, who have submitted their resumes. That is how powerful Social Media is. और आप में से बहुत सारे लोगों ने तो लिटरली मजाक बना के रखा हुआ है। Understand, for people like me, your negative comments just don't mean anything at all, but you are doing two things जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह है। पहला तो ये, आप किसी एक बंदे के वीडियो के ऊपर नेगेटिव कमेंट करके उस बंदे को depression में डाल रहे हो, उस बंदे का दिल तोड़ रहे हो, उस बंदे का जो भी रहा सहा कॉन्फिडेंस था जिसकी वजह से उसने वो काम करा होगा वो पूरा आप हटा दे रहे हो। सबसे पहले तो आप ये गलती कर रहे हो। और दूसरी चीज, आप अपने खुद के career के लिए भी गड्ढा खोद रहे हो। आज तक कभी ऐसा सोचा नहीं था ना, आपने क्या सोचा है कि आप फेक अकाउंट्स बनाएंगे आपकी आईपी ट्रैक नहीं हो सकती है? आपने क्या सोचा है कि आप कहीं और पे किसी और नाम से अकाउंट बना के कुछ कमेंट्स करेंगे तो आप ट्रैक नहीं हो सकते? All your behaviors, all the WhatsApp posts that you share, all the contents that you share, if somebody wants to track it, they can track anything and everything for you. आपकी एक एक चीज, आपने सारी परमिशंस दी हुई हैं फेसबुक को, इंस्टाग्राम को, यूट्यूब को। They follow your behavior, they follow which all websites you visit to. Everything can be tracked, ladies and gentlemen. Have you must have seen a lot of people जिन्होंने टिकटॉक के ऊपर रिलीजियस टाइप का बिहेव कंटेंट डाला था, रिलीजियस derogatory content डाला था, they were tracked, they were beaten, FIRs were registered against them. I am still telling you, and I'm not just telling you, I'm warning you, start taking your Social Media seriously. Stop writing negative comments. It is something that is going to stay there forever, and that is what is going to land you into big trouble. As an elder brother, as a friend, as your mentor, I am guiding you. ये करना बंद करो. Use it for productivity. Use it not to waste your time. और किसी एक बंदे के पोस्ट पे नेगेटिव कमेंट करके तुमको क्या सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा यार? What are you going to get out of it? That shows that you are so frustrated in your life कि आप पहले किसी और बंदे का पोस्ट देख के उसके बाद उस पर अनलाइक करके फिर नेगेटिव कमेंट भी कर रहे हो। इतने खाली हो, ऐसे खाली लोगों को कोई कंपनी नहीं लेगी। Get it into your head. जिस भी वजह से वो नेगेटिविटी आ रही है उसको हटाओ, पॉजिटिव चीजों की तरफ अपनी एनर्जी को चैनलाइज करो। The sooner you do it, the better it is going to be for you. Because understand, in this cutthroat competitive world, आपके पास वो अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी और आप वो अपॉर्चुनिटी नहीं डिजर्व करते हो आपकी मानसिकता की वजह से। और आप अपनी मानसिकता को एक रेज्यूमे में तो छुपा लोगे, एक वीडियो के माध्यम से भी छुपा लोगे, लेकिन जो आप Social Media पे पिछले इतने सारे सालों से लिखते आ रहे हो ना, वो कभी नहीं छुपाओगे। एक एडवाइस देता हूं अभी, सबसे पहले सबसे पहले जाके अपना जो Social Media प्रोफाइल है उसको क्लीन करो। अपने टाइमलाइन के ऊपर जो अननेसेसरी चीज़ें शेयर करके रखते हो उसको हटाओ। अगर आपके फ्रेंड लिस्ट में कोई ऐसे लोग हैं जो कि नेगेटिव पोस्ट शेयर करते हैं या रिलीजियस पोस्ट शेयर करते हैं या इस तरीके के पोस्ट शेयर करते हैं जिससे कुछ भड़काऊ वातावरण बन सकता है, उन लोगों को हटाओ। एक बार समझा दो, जो समझ सकता है समझ जाएगा, वरना हटाओ। आप ये उनकी ही भलाई के लिए कर रहे हो और अपने खुद की भलाई के लिए कर रहे हो। ये जो आपका दिमाग है ना, इसमें पॉजिटिविटी आनी चाहिए, एनर्जी आनी चाहिए। आपका दिमाग आपके गार्डन जैसा है, जैसे आप अपने गार्डन में कूड़ा करकट नहीं होने देते हो ना, इस दिमाग के अंदर भी कूड़ा करकट मत होने दो। And I can tell this to you that a lot of people have not even realized why they have not been selected in respective companies. This is the reason. Start taking your Social Media seriously. Otherwise, your career can actually be ruined. For all the people who have watched this video till now, please comment on this video, please share this video with everybody you care about so that they don't fall into the trap of writing negative comments and wasting their time. वो समझें कि Social Media उनके लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है और इसको कितना पॉजिटिवली हमको अपने लिए लेना है और कितनी ज़्यादा हम इसकी वजह से तरक्की कर सकते हैं। Understand it simple, right? आपको एक चाकू दिखता है, उस चाकू से एक डॉक्टर सर्जरी भी करता है और कुछ लोग उससे किसी का कत्ल भी करते हैं। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ के ऊपर अपनी एनर्जी लगाना चाहते हैं और कैसे उसको अपने लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। Use Social Media productively, wisely. Share this video with everybody you care about so that people can understand this message and stop writing these hate comments, negative comments, wasting your time, wasting your energy for yourself. Not for me, not for anybody else, but for your own self and your family members. Hope you got the message. Thank you so much. Bye.